Hey everyone, myself doctor Nagendra Thalor, intervention cardiologist. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म के बारे में। कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म को अपन Prinzmetal angina, vasospastic angina, variant angina भी बोलते हैं। कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म के तीन इंपॉर्टेंट फीचर रहते हैं। सबसे पहले रहेगा chest pain रहेगा एट रेस्ट। दूसरा रहेगा जब अपने को chest pain होएगा उस टाइम पे ईसीजी में चेंजेज आएंगे, एसटी सेगमेंट में चेंजेज आएंगे और जैसे ही chest pain रिलीव होएगा वो चेंजेज भी रिलीव हो जाएंगे। तीसरा है एकदम प्रॉम्प्ट रेस्पॉन्स टू नाइट्रेट। जैसे ही अपन नाइट्रेट की टेबलेट देते हैं पेशेंट को एकदम से chest pain में रिलीफ मिल जाएगा। कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म के जो कोज हैं और रिस्क फैक्टर हैं उसके बारे में बात करें तो इनमें जो नॉर्मल कोरोनरी आर्टरी के रिस्क फैक्टर रहते हैं वो इनमें नहीं रहेंगे। इनमें से एक सिगरेट स्मोकिंग रह सकता है, दूसरा इन्फ्लामेटरी कंडीशन रह सकता है जो कि अपन high sensitive C reactive protein से पता लगाते हैं, और metabolic disorder like insulin resistance वो एक हो सकता है। कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म के जो कोज रहते हैं वो मोस्टली कोल्ड वेदर रहता है, यानी exposure to cold, cigarette smoking, drugs like the cocaine, marijuana और कुछ ड्रग्स जो अपन नॉर्मली रूटीन है जो कॉमन कोल्ड वगैरह के लिए भी लेते हैं, जैसे ऑक्सीमेटाजोलिन है, यानी जो अल्फा एगोनिस्ट रहती हैं जो कि वेजोकंस्ट्रिक्शन करती हैं, वो भी कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म कर सकती हैं। जो कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म की जो पैथोलॉजी है वो वो मल्टीफैक्टोरियल है, लेकिन दो अपन इम्पोर्टेंट फैक्टर इसमें डिस्कस करेंगे। सब इसका जो मेन mechanism रहते हैं वो जैसे अपनी कोरोनरी आर्टरी रहती हैं उसमें इनर लाइनिंग रहती है एंडोथीलियम, तो एंडोथीलियम का डिसफंक्शन हो जाता है। दूसरा जो उसमें स्मूथ मसल सेल रहती हैं उनका भी जो डिसरेगुलेशन हो जाता है वेजोकंस्ट्रिक्शन और वेसोडाइलेशन के बीच में, तो वो स्मूथ मसल सेल हैं वो ज़्यादा रिस्पॉन्सिव हो जाती हैं वेसोकंस्ट्रिक्शन के कारण, तो उसके कारण एकदम से स्पाज्म हो जाता है। दूसरा यह है कि जो पैरासिम्पैथिक सिस्टम और सिंपैथेटिक सिस्टम है उसके बीच में भी डिसरेगुलेशन हो जाता है, यानी कि जो सिंपैथिक एक्टिविटी होती है वो ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाती है और उसका ज़्यादा अफेक्ट हो जाता है, जिसके कारण वेजोकंस्ट्रिक्शन हो जाता है। कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म का जो मेन सिम्टम रहता है वो chest pain रहता है और chest pain mostly mid night to early morning तक रहेगा, यानी आठ ए एम तक, और ये मोस्टली यंग पेशेंट्स में ज़्यादा रहती है। और chest pain के साथ साथ फिर यदि ईसीजी भी करेंगे तो ईसीजी में भी चेंज आएंगे और जैसे ही chest pain रिलीव होएगा ईसीजी में भी चेंजेज रिलीव हो जाएंगे, ईसीजी में भी जो चेंज है वो सबसाइड हो जाएंगे। और जैसे ही अपन नाइट्रेट टेबलेट देंगे तो इसको पेशेंट को एकदम से अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। एंजियोग्राफी के टाइम पे देखते हैं तो उसमें कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म रहेगा, कोरोनरी आर्टरी आर्टरी में कोई प्लाक नहीं रहेगा, कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं रहेगा, लेकिन स्पाज्म रहेगा और जैसे ही अपन नाइट्रेट देंगे वो स्पाज्म रिलीव हो जाएगा। कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म का ट्रीटमेंट क्या रहता है, तो मोस्टली इसके ट्रीटमेंट के लिए लॉन्ग एक्टिंग जो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर हैं वो अपन यूज करते हैं।
और दूसरा अपन नाइट्रेट यूज करते हैं, लेकिन नाइट्रेट अपन शॉर्ट टाइम के लिए देते हैं क्योंकि लॉन्ग टाइम हम देखें तो उसमें टॉलरेंस आ जाती है। तीसरा ये है कि जो बीटा ब्लॉकर अपन कॉमनली यूज करते हैं इस्केमिक हार्ट डिजीज़ में, वो इसमें यूज नहीं करना है। बीटा ब्लॉकर में जैसे non selective beta blocker use नहीं करना है क्योंकि उसमें फिर अल्फा मीडिएटेड वेजोकंस्ट्रिक्शन हो जाएगा तो कंडीशन और ख़राब हो जाएगी। और एस्प्रिन का भी इसमें यूज नहीं है क्योंकि एस्प्रिन इंड्यूस अस्थमा एक कंडीशन रहती है जो इसमें प्रिसिपिटेट करके कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म कर सकती है। एंजियोग्राफी के टाइम पे इसमें वन थर्ड पेशेंट में हो सकता है कि परमानेंट जो ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन भी हो, ब्लॉक भी हो, तो यदि ऐसी कंडीशन रहती है तो उसमें फिर पीसीआई वगैरह करके या स्टंटिंग करके भी इसको ट्रीट किया जाता है। कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म को prevention करने के लिए सबसे अच्छा है कि यंग पेशेंट हैं जो भी सिगरेट बहुत अक्सर सिगरेट स्मोकिंग करते हैं उनको स्मोकिंग क्विट करना है, या जो भी ड्रग्स लेते हैं कोकेन वगैरह हैं वो सब स्टॉप करना है और एक हेल्थी लाइफस्टाइल को फॉलो करना है, तो इसके चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। थैंक्स।